हालो स्टुडेंट्स लास्ट मैंने आपको केस टूल के बारे में वीडियो बेजा था आज मैं केस टूल से रिलेटेड कुछ और टॉपिक्स आपसे डिसकस कर रहा हूं पहला है वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक केस बिल्डिंग ब्लॉक्स केस बिल्डिंग ब्लॉक जो है वो होता है कम्प्यूटर एड़ेक एक सॉप्ट्वेर होता है जिसमें कि हम किस तरह से केस बनाते हैं ठीक है जैसा कि आप यह फिगर देख भी पा रहे हैं इसमें सबसे नीचे इंवर्वरेमेंट आर्किटेक्चर हाडवेर प्लेटफॉर्म, ओप्रेटिंग सिस्टम, प्रोबिबिल्टी सर्विसेज, इंटिग्रेशन फ्रेमबर्ग, केस टूल्स लास्ट में सबसे उपर होता है इस डाइग्राम में देखेंगे सबसे पहले जो नीचे होता है इंवर्वरेमेंट आर्किटेक्चर इंवर्वरेमेंट आर्किटेक्चर इस कंपोजड आफ हाडवेर प्लेटफॉर्म और सिस्टम सपोर्ट सेकेंड असेट आप Portability Services यह से तीन होता है अपरेटिं़ नियुक्र में आप आप Portability Services प्रवाइदेंगे प्रेमेरेमेर्वेर्वर्ड आर्खिटेक्चर ब्रुमेर्ड मेंड आर्किटेक्चर इस अप्लेक्टन आफ इस आफ प्रेशे KS tools to communicate with one another to create a project database and exhibit the same look and feel to end user. KS tools are used to assist software engineering activities like analysis, modeling, code generation etc. 2. Advantages or Disadvantages Procedure system with a longer effective operational life Disadvantages Produce initial systems that are more expensive Produce system that more closely meets user needs Disadvantages require more extensive, accurate definitions of user needs Produce system with excellent documentation may be difficult to customize Produce system that need less system support requiring training or maintenance staff This is all of the disadvantages And the next topic I will send you to you